कोडिंग टुटोरियल्स में आपका स्वागत है अचके इस कोडिंग टुटोरियल के अंदर हम अमारी HD वाल्पेपर एप जो हमने बनाई है उसके लिए स्क्रीन शॉट्स बनाना सिखेंगे इसे के लिए हम स्क्रीन शॉट्स बनाएगे ताकि हम ज्यादे से ज्यादा यूजर्स को कैच कर सके और प्रोफेशनल टैप के स्क्रीन शॉट्स बनाएगे और उसके लिए मैं एक टूल लेके आया हूँ आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे को ताकि हमें मोटिवेट हो सके और आपको हमारी वीडियो की टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन्स मिलती रहे है सबसे पहले माँ आपको हमारी स्क्रीन सेच बनाने वाहा है वह दिखा देता हूं आप देख सकते हैं यह बेसिक स्क्रीन शॉटी है और उसे हम आज हम बनाने वाहा है सबसे पहले माई इसको फॉर यहा पर हम लेखेंगे त Deshalb citas Started पर क्लिक कर देना है और फिर आपको यहांपर wanna email idन्यक का password डाल देने और फिर sign up प्रिक कर देनी किसे कि कुछओं के यह पर error आ गया क्या जलक्स पांड और बना रख़ा है describes account बना देने जमें और j own आ जाना है और dashboard के अंदर आपको यहाँ पर add another application और new का button मिलेगा आपको यहाँ पर लिख देना है अपके जो भी application का name है वो उसके बाद आपको add app के click करना है और यहाँ पर हम आ गए हमारी dashboard के अंदर यहाँ पर कुछ services paid है और कुछ free तो यहाँ पर हम screenshot creator पर click करते है और अब देख सकते हैं यहाँ अच्छा असा layout मिलेगा तो हम इस तरीके से screenshots design कर सकेंगे तो सबसे पहले हमें pick a device to start तो यहाँ पर हमें click करता हूँ और अब हम S8 जो Samsung का phone है उसके लिए screenshots बनाएंगे तो यहाँ पर हमें 8 screens को 6 screens को add कर देता हूँ तो यह रही हमारे 5 और 6 और एक screenshot color चूश करने के लिए भी add कर देते हैं अब हम सबसे पहले मैं इसकी जो डेश्बोर्ड है वह आपको समझा देता हूँ कि किसे क्या होगा तो यह तो शिफ एड़रेश्मेंट के लिए है और यहाँ पर हम back पर click करेंगे तो डेश्बोर्ड के अंदर वापेश चल जाएंगे और हम व्यू कर रहे हैं Samsung 8 के लिए अगर आप ज्यादा डिवाइस के लिए करना चाते हो आपको add device क्रेट करने है और अलग-अलग images आपको add करने पड़ेगी तो हम वह भी नहीं करेंगे और यहाँ पर प्रिव्यू करेंगे अगर यह अपलोड करने का option मिल जाता है मतलब अब जे करसर जहां पर भी होगा हम उसकी image उस फोन के अंदर हमारी image को set करेंगे उसके बाद हमारे पास कुछ layout छे background colors मिल जाते solid color gradient color image patterns and text जो मैं add करना है सबसे पहले मैं screen images को upload करेंगे यहाँ पर मैं add screen कर देता हूँ और आप देख सकते हैं मैं one by one सभी images को upload करता जा रहा हूँ तब तक आप इस चैनल को subscribe कर देजिए और हमारी previous series के लिए आप i button चेक कर सकते हैं आप i button पर चेक कर देजिए और हमारी complete coding tutorials की series देख लेजिए जहाँ पर आप wallpaper application बनाना सिख जाएंगे और उस application का source code में अगले वीडियो में उसके link देने वाला हूँ आप चाहे तो हमारी चैनल सब्सक्राइब कर दीजो और अगले वीडियो के notification का वेट किजे तक उसके अंदर हम हमारी में जीश का source code देने वाड़ है तो हमारी application का source code देने वाड़ है तो इसको हम डिलेट कर देते स्क्रीन को और फिर से एक एड़ कर देंगे तो यहाँ पर लोडिंग हो गई अभी हम layout select करेंगे तो सबसे पहला layout तो यही रहीगा फुल और उसके बाद हम यहाँ पर कुछ इस तरीके से रखेंगे हमारी डेशबूर्ड है सही लग रहे है इसके लिए हम rotate कर देंगे तो हमारी जो screenshot से वह complete हो जाएगी ऐसे यहाँ पर और तो त्री तो यहाँ पर हमने 6 टेक्स कर लिए और इसके लिए हम सिर्फ color से देखना है तो इसके लिए में यह layout select कर लेता हूं चलो यह कर लेते हैं तक यहाँ पर हमें colors का idea लग सके तो first second complete हो गया अभी हम force पर जाएंगे और अभी हम headline यूज करेंगे so यहाँ पर में text मिटा जेता हूं so हम फंक्शनलिटीस एड करना शूरू कर देंगे one by one so first functionality हमारी रहेगे write your notes then here we will write clean dashboard here we will write add your note and plan your day उसके बाद यहाँ पर हम लिखेंगे image add your images to note so यहाँ पर हमने fourth highlight लिख दी और यहाँ पर हम लिखेंगे add your url to note और इसी तरीके से आप अपनी हमारी जो हमने HD wallpapers की series बनाए उसके लिए भी आप इस तरीके से image select कर सकते हो इसके बाद हमें background पर select करना है और यहाँ पर हमें solid color मिल जाएगा आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको change करके भी दिखा देता हूं कि कैसे होगा तो solid color में आजाना है और यहाँ पर कुछ suggestions है और अगर आप चाहे तो random color भी upload कर सकते हो यहाँ पर आप देख सकते हैं इतने सारे colors है और यहाँ पर हमें gradient भी देखने मिल जाता है आप देख सकते हैं यहाँ पर सारे gradient भी available है हम अभी image pattern ही यूज करेंगे तो वह अच्छा लगेगा हम pattern select करते हैं यह वाड़ी और यह यह वाड़ी रखते हैं अभी screen कुछ काम के नहीं है इसके लिए हम delete screen कर देंगे और ok यहाँ पर हमें 6 screenshots मिल गई अभी हम यहाँ पर सेम टू सेम वही image pattern को add करते जाएंगे सभी images के लिए अगर आप चाहें तो सभी के लिए अलग अलग भी चूज कर सकते हैं इसका प्रिवियो कुछ इस तरीके से आ रहा है अभी हम इसे export करेंगे और हमारी files के अंदर देखेंगे एक्सपोर्ट करने के लिए आपको यहाँ पर add icons क्लिक करते जाना है और उसकी फिर exporting stat होगी तो 6 images को export करेंगे और फिर zip file बनेगे उसके उसके लिए और 100% complete होगा और उसके बाद हमें zip file डाउनलोड automatically हो जाएगी उसके लिए अभी हम वेट करते हैं क्योंकि यह कुछ time लेगा अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को share करना मज बूलेगा थैंक्स फो वाचिंग अवर चैनल एंड अब वेट करते हैं इस zip file को डाउनलोड होने के लिए तो अब भी मैं आपको previous जो मैंने screenshot बनाए थी इसके demo purpose के लिए वो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ इसका folder कुछ इस तरीके से बन जाएंगा और यह zip file में रहेगा आपको इस सारी files इस तरीके से मिल जाएगी यह मैंने demo purpose के लिए एक screenshot create किये थी वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ so सारी images यहाँ पर folder create करके बता देता हूँ so यह रहा हमारा folder okay so अब देख सकते सभी images कुछ इस तरीके से आमें download होके मिल जाएगी so अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो इस चैनल को सब्सक्राब कर देजिए और आगे इस वीडियो का इस एप्लिकेशन का सोर्स कोड चाहे तो चैनल सब्सक्राब कर देजिए हम अगले वीडियो में सोर्स कोड दे देंगे thanks for watching coding tutorials अगयो खव्ण सब्सक्राइए । वीड़ झाल झाल झाल